दोस्तों मैं हूँ सरप सुकला अगर आप सरकारी नोगरी की त्यारी कर रहे हैं दोस्तों आपके बहुत बड़ी खबर आ रही है दोस्तों बिहार में लगभग विधान सभा चुनाओं से पहले लगभग 2000 से अधिक जो पद हैं इन पर नियुक्ति होने वाली है दोस्तों जै अगस्त या सितंबर तक नियुक्ति पत्र भी दे दिया जाएगा और बहुत सारे वेकेंसी जिसका आविदन जो है फॉर्म भी जल्दी निकलने वाला है दोस्तों इसमें पंचायत सची के 5000 सधिक पद होने वाले हैं दरुगा के नए पद आने वाले हैं तो दोस्तों वीड सब्सक्राइब कर दीजिएगा बेल अकन को प्रेस कर दीजिएगा जिसे आने वाले सभी वीडियो आपको मिलते रहें तो आई सुरू करते हैं आज का वीडियो देखिए यह खबर है देखिए देनी जागरण में यह साब साब सबस्ट रूप से बताया गया है कि चुनाओ पर नियुकतियां दोस्तों इसमें बहुत सारी प्रेस अैसे हैं जिन पर सिर्फ मिरिट के अधार पर नियुकति होने वाली है किस विभाग में कितने पत भरे जाने हैं ये पूरी बात करने वाले हैं इससे पहले हम पूरा ख़बर पढ़ लेते हैं क्या लिखा हुआ है देखे लिखा कि बिहार विधान सभाज चुनाओं के अधिसूचना से पहले करिब दो लाख बिरोजगारों को नौकरित देने की जो प्रक्रिया है वो सुरू होने वाली है सरकार द्वारा दी जाने वाले नौकरियों में नियमित के अलावा बड़ी संख्या में संविधा और मान्दे वाले विजोपद हैं वो भी सामिल है स्कूलों में एक लाग से अधिक सिक्षकों की जबकि विस्वेद्याले ओ कि अलावा अने स्तिरेडी के करीब 6,000 पतों पर नेक्कि स्कूलों में करीब 1,25,000 से अधिक जो है नेक्टिया होने वाली है इसके अलावा हम पूलिस विभाग की बालतिनों देखिए पूलिस महकमे में विभिन सिरडी के 30,000 से अधिक पदो पर नियुक्तियां होनी है इनमें 15,000 की जो नियुक्ति प्रक्रिया वो पूरी हो चुकी है और देखिए 15,000 पदों के लिए जो है जो आविदन पत्र है जल्द ही मांगे जाएंगे इनमें करीब 5,000 दरोगा के पद और सेश सिपाही के पद भी होंगे देखिए जो 15,000 पद आने वाले हैं बिहार में पुलिस भरति के लिए उनमें से लगभग 5,000 पद होंगे और दरोगा के यानि कि जो SI के होंगे और जो सेश पद बजते हैं वो यानि कि 10 से 12,000 के पद लगभव जोंगे और सिपाही की भरति के पद होंगे तो जोस्तों आपके लिए बहुत अच्छी ख़बर है अगर आप पुलिस के त्यारी कर रहे हैं तो आपके लिए जोस्तों इस वर्स जल्द ही आविदन फॉर्म आने वाले हैं और जो बिहारसाई मिंस के एक्जाम होने वाले हैं उसके बाद ही जल्द ही इसकी भरति प्रक्रिया भी पूरी कर ली जाएगी देखे साब साब लिखा है कि सिपाही चैन परसत के देखे साब साब लिखा है सिपाही चैन परसत ने 13,000 से अधिक पदों पर अगस्त तक नियुक्ति पूरी करने की पहल तेज कर दी है यानि कि जो सिपाही के 13,000 पदों पर चैन होना है नियुक्तिया होनी है इनकी पहल तेज कर दी गई है करीब 12,000 नई नियुक्ति के प्रक्रिया भी शुरू करने के तयारी है यानि कि जो 12,000 नई नियुक्ति होगी उसमें 4-5,000 जो होंगे एसाई के पद होंगे और 7-8,000 जो होंगे वो सिपाही के पद जो दोस्तों इन पर भरती की जाएगी इसके अलावा नगर विकास एवं आवास विभाग ने सासन से लेकर नगर निकायों और वड़कों में करीब 9,000 पदों के लिए दो महिने के भीतर आवेदर मांगे जाने है तो दोस्तों यह आपके लिए अच्छी खबर है इसके अलावा दोस्तों बड़ी खबर यह है कि बिहार में जो है पंचायती विभाग में पंचायत सचीव के लगभग 5,000 पदों पर भरती होनी है देखे साफ साफ लिखा है पंचायती राज विभाग में पंचायत सचीव के करीब 5,000 पदों पर नियुकती होनी है तो देखे 5,000 पद आएंगे पंचायत सचीव के आपके लिए अच्छी खबर रहेगी इसके अलावा कई अन्य भागो ने भी रिक्तियों की सूचना, बिहार लोकसेवा आयोग, बिहार कर्मचारी चैन आयोग है और जल्द ही इन पर पर परिख्चा करवा कर नियुकती पूरिकी जाएगी डॉक्टर और इंजिनियर जैसे विभिन स्रेडी की कई ऐसे भी पद हैं जिन्हें सीधे अंकों के अधार पर यानिकी मेरिट के अधार पर भरा जाना है सरकार ने ऐसे पदों को प्राथमिक्ता के अधार पर भरने का निड़ा लिया है यानि कि ऐसे पद जिन पर सिर्फ अंक की आधार पर नियुक्ति होनी है, सरकार इन पदों को प्रास्मिता से भरेगी ताकि अक्टूबर से पहले इन सभी पदों को भर दिया जाए, क्योंकि विधान सभाचुलाओं से पहले इन सभी पदों पर भरती प्रक्रिया पूरी करने का निर्देश दिया गया है, बता दें कि सरकारी अस्पतालों में 6477 डॉक्टरों और 9571 एक ग्रेट की नर्सों की नियुक्ति भी होनी है, पथ निर्मार विभाग में सहायक अभियंता के, यानि कि जो हमारे असिस्टेंट इंजिनियर होते हैं, एई जिसे हम कहते हैं, कि 400 पदों और अवर अभियंता हैं, जिसे हम जोनियर इंजिनियर जे ही कहते हैं, कि 600 पदों पर शिख्र नियुक्ति होने वाली है, अगर हम बात के रहेंगे कहां पर कितने पदों की भरती होने हैं, दोस्तों आप यहापर साफ साफ देख सकते हैं, शिक्छा विभाग में करी विज्यान वप रुद्यवकी विभाग में 3000 पद, पंचायती राजभाग में जो की पंचायत सच्चिव के पद होंगे, इसमें 5000 पद की नियुक्ति निकलेगी, ग्रामीड कार विभाग में करीब 1500 यानिक 1500, पत निर्माड विभाग में 1000, और पर्यावर्ड एवं वन सभी सरकारी विभाग हैं, बिहार करमचारी चैनायोग या फिर बिहार लोक से वायोग, सभी कारयालों में कार एकदम तेजे सुरू हो चुकी है, और जितने भी भरती प्रक्रिया बची है, और जहां-जहां परिक्षाय हो नहीं है, जल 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 पूरी कर ले जाएगी, से पहले भी देखिए, अगस्त सितंबर तक आपको बी एससी मेन की परिक्षा की संभावना पूरी-पूरी होती है, क्योंकि इन परिक्षाओं की नियुक्ती प्रक्राव जल्दे पूरी की जाएगी, इसलिए आप अपने तैयारी में तैयारी एसस करते रहें, आपको हमार वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद